आज़न बनाएंगे आवला का जूस आप सबको तो मालूम ही है कि आवला के हैल्थ बेनेफिट्स बहुत ही है आवला पोशक तत्मों का राजा माना जाता है आवला में वो सारे जरूरी विटामिन्स और मिंडल्स है जो हमारे सरील को न सिर्फ स्वास्त रखता है बलकि बहुत सारे विमारियों से हमें बचा के रपता है तो हमें आवला का सेवन जरूर करना चाहिए लेकिन आवला का तूरा टेस्ट बहुत लोगों को पसंद नहीं आता है तो वो खाना अवईट करते हैं आज हम हेल्दी के साथ टेस्टी ऐसा आवला का जूस बनाएंगे तो छोटे बड़े सब को बहुत ही पसंद आएगा तो चलिए आवला का जूस बनाने के इंग्रेंस देख लेगा है यहां पर मैंने इस तरह के छे आवला लिये जिसको मैंने फाइनली चॉप करके ले लिया ह फ्रेस वाला हल्दी जिंजर ब्लैक सोल्ड गूर्ड चलिए बना लेते हैं आवल्ड़ी का जूस एक ग्राइंडर जार लिया है गूर्ड़ दालेंगे ब्लैक सोल्ड जिंजर हल्दी आवला पुदीना के पान पानी दालेंगे एक कप जितना और अब इसको ग्राइंड कर लेंगे सारी चीज़ें अच्छे से ग्राइंड हो गई है एक बाउल लिए स्ट्रेंडर रखा है चाम लेंगे इसों तोड़ा सा ग्राइंडर जार में पानी दाल लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से चान लेंगे आवले का जूस मैंने यहां पर चान लिया है यह जो उपर बचाए वो तो बहुत ही हल्दी है इसे हम फेकेंगे नहीं एक टोवेल पर इसको अच्छे से स्प्रेट कर लेंगे और फैंके नीचे यह तीन से चार दिन सुखा देंगे तो यह अच्छे से सुख जाएगा फिर इसे एक कंटेनर में आप रख सकते हैं और इसको मुखवस की तरह इंज्वाइ कर सकते हैं चलिए आवले के जूस को सव कर लेते हैं आवले के जूस को मैंने ग्लास में सव कर लिया है ओपर से थोड़े से पूदिने के पान भी डाले है तो रेडिया है एकदम हैल्दी और इस deux गाले आवले के जूस तो फ्रेंस एकदम सुपर गैल्दी और सुपर टेस्टी अहमारा आवले के जूस करिपेर हो गया है तो ज्यादा फैदे मन रहेगा तो फ्रेंस यह आवले के जूस आप भी जरूर बनाना आपके रिवीज मुझे जरूर बताना और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और सब्स्ट्राइब जरूर करना